तो दोस्तो आज की इस वीडियो में एक्जाम एनलिसिस करेंगे SSC CHSL एक्जाम का तो 30 में को जो आपकी थर्ड शिफ्ट होई है उसमें जो भी कोश्चन्स पूछे गए हैं आज हम उनको इस वीडियो में कवर करेंगे हमको जितने कोश्चन्स मिल पाए हैं उनको प्रोवाइ करते हैं जिससे बाकी स्टुरेंट्स को पता चल सकें कि किस तरीके के कोश्चन्स आपके थर्ड शिफ्ट के एक्जाम में पूछे गए हैं इसके बाद आपको एक सेपरेट तीनों शिफ्ट की वीडियो भी कंबाइन वीडियो भी प्रोवाइड कराई जाएगी जल्दी च की गई थी यह आपकी पंजाब स्टेट गवर्मेंट के द्वारा लॉंच करी गई थी आपसे यह कोश्चन पूछा गया था आपका करेक्ट आंसर था इसकोशन का पंजाब स्टेट अगला कोश्चन देखते हैं अगला question आपसे पूछा गया है red fort in Delhi was built by whom तो दिल्ली में जो लाल गिरा है ये किसके द्वारा बनवाया गया था इसमें आपका answer था शाह जाह जाह जो है उनके द्वारा बनवाया गया था red fort जो कि Delhi में located है अगर आपसे आगरा वाला पूछा गया था कि आगरा में जो red fort है वो किसके द्वारा बनवाया गया था तो आपका answer था अकबर अकबर ने जो आगरा में red fort है वो बनवाया था और शाह जाह जाने जो Delhi में red fort है वो बनवाया था दोनों में काफी confusion होता है question में तो आप इस चीज़ को clear रखें इसके अलावा बाकी अगर कुछ monuments की बात करी जाए जो important रहते हैं आगे आने वाली शिपस में आपसे पूछे जा सकते हैं उनकी बात कर लेते हैं तो जामा मस्जिद जो है ये डेली में located है ये शाह जाके द्वारा बनवाई गई है अगर जंतर मंतर की बात करी जाए जो कि डेली में है तो ये सवई जैसिंग के द्वारा बनवाई गया है मोती मस्जिद किसके द्वारा बनवाई गई है डेली वाली तो ये औरंग जेब के द्वारा बनवाई गया है कुतुब मिनार जो है डेली में ये किसने बनाया है तो कुतुब संट टेमपल के नाम से भी जाना जाता है और यह बनवाय गया था नर्सिम देव Bubble फॉस्ट के तो आज की shift का ये question रहेगा, आपका इसमें correct answer था 5 ways, पांच तरीके होते हैं जिनसे out किया जा सकता है किसी batsman को cricket में, कौन-कौन से 5 तरीके रहेंगे तो वो रहेंगे, आपके एक तो bold, bold कर देना, catch करना, caught, lbw, run out या फिर stump, ये 5 तरीके होते हैं जिससे किसी player को, किसी batsman को cricket में out किया जा सकता है, तो जो आपके question का answer था, वो तब 5 ways, या 5 types, पांच तरीके से किसी player को out किया जा सकता है cricket match में, अगला question देखते हैं हमारा, अगला question आपसे पूछा गया, उस्ताद बिस्मिल्ला खान is related to which musical instrument, तो ये question तीसरी या चौती बार repeat हो रहा है, आपकी shifts में, exams में CHSL के, तो बार-बार questions काफी जादा रहेंगे, जो कि आपके repeat हो रहे हैं, और ये जो topic रहा है musical instrument, ये आपका CHSL exam का most important topic रहा है, इसकी separate video आपको channel पे provide कराई जा चुकिए, हमारा दूसरा channel है, HVS studies 2.0, उसका link आपको description में मिल जाएगा channel का, आप उस पे जाके इन वीडियो को देख सकते हैं, musical instrument काफी जादा important एक topic रहा है, अभी तक हर एक shift में, 2-3 question आपके पूछे ही पूछे जा रहे है musical instrument से, और दूसरा जो topic रहा है आपका वो रहा है, books and authors का, autobiography या फिर books and authors का, जिससे आपके 3-4 question अभी भी shift में, हर shift में पूछे जा रहे हैं, तो 5-6 question तो आपके इन दो topic से ही पूछे जा रहे हैं, अगर आप interested हो, आपकी मर्जी है, अगर आप चाहें इन वीडियो को देखना, तो हमारे दूसरे चैनल पर आपको मिल जाएंगी, काफी मदद मिल रही है, जो students देख रहे हैं, उनको भी मदद मिल रही है, comment में उनके द्वारा बताए भी जा रहा है, तो आपकी मर्जी है, आप चाहें तो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चैनल का, आप उस पे जाके वीडियो को फॉलो करें, अगर उस्ताद बिस्मिल्ला खान की बात करी जाए, तो ये कौन से वादक यंद से संबंदित हैं, तो इसमें आपका आंसर हो जाएका शेहनाई, तो शेहनाई को प्ले करते हैं, शेहनाई बजाते हैं आपके, उस्ताद बिस्मिल्ला खान, अगर शेहनाई के कुछ और फेमस मुजिशन की बात करी जाए, तो कृष्ण राम चौदरी रहेंगे, अली एहमद हुसेन रहेंगे, पंडित ऐस बालेश रहेंगे, पंडित रगुनाद प्रसन्ना रहेंगे, आनंत लाल रहेंगे, पंडित विशनु प्रसन्ना और पंडित राजिंद्र प्रसन्ना रहेंगे, रिशी कुमार, निशान्त विश्वास, तो ये काफी important musicians हैं आपके ये सभी जो musicians जिनके हमने नाम ये cover किये हैं ये सभी आपके किस से related हैं तो ये सभी आपके शेहनाई से related हैं शेहनाई को ये सभी play करते हैं अगला question देखते हैं अगले question पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाते हैं SST CHSL exam 2022 के लिए expected और repeated questions की एक e-book हमारे दुआरा launch करी गई है जो कि सिर्फ आपको 39 डुपीज में provide कराई जा रही है important क्यों रहेगी क्योंकि जो हमारी team के दुआरा questions इस e-book में आपको provide कराई गए हैं वो most repeated questions है जो की बार-बार आपके CHSL के exams में पूछे जाते हैं जिस तरीकी का pattern चला है उसके लिए important रहेंगे तो अगर आप interested हो 700 plus expected questions की series है 700 से जादा questions आपको इसमें मिलेंगे 2021 के जो previous year के questions है उनको भी include किया गया है अगर आप interested हो तो link description में provide किया गया है आप description में जाके इसको buy कर सकते हैं payment करने के बाद आपको page पे ही रुकना है file वहीं पे मिलेगी वो आपको download कर लेनी है अगर आप download नहीं कर पाते तो यह हमारी Gmail ID है आप इस पे directly mail कर सकते हैं अग अधारत का जो राष्ट्रे गान है ये पहली बार कब गया गया था तो आपका answer था इस question का 27 December 1911 तो 27 December 1911 को पहली बार India का national anthem गया गया था अगर आपसे ये पूछा गया था कहां पे गया गया था तो Calcutta session जो था आपका Indian National Congress का 1911 का उसमें पहली बार India National जो इंडिया का national anthem है उसको गाया गया था तो ये question का आपका correct answer था अगला question देखते हैं which valley lies between धौलादर and पीर पंजल तो धौलादर और पीर पंजल के बीच में कौन सी वैली है जो की रहेगी जो की आपकी पाई जाती है बीच में located है तो कौन सी वैली रहेगी तो आपका answer हो जाएगा बारा बं पीर पंजल के बीच में आपकी 12 बंगल वैली जो है ये लाई करती है अगला question देखते हैं who was the voice roy of India at the time of formation of Indian National Congress तो Indian National Congress के formation के time पे मतलब 1885 के time के करीब जो voice roy थे इंडिया के वो कौन थे ये question आपसे पूछा जा रहा है तो आपका answer हो जाएगा Lord Dufferin Lord Dufferin जो थे आपके voice roy थे इंडिया के कब Indian National Congress के formation के time पे Indian National Congress form कब हुआ तो 1885 में तो उस time पे आपके Lord Dufferin रहेंगे 1885 में A.O.Hume के द्वारा form किया था Indian National Congress को जिसके पहले president थे आपके वुमेज चंद्र बैनर जी अगला question देखते हैं अगला question आपका books and authors से related पूछा गया है और आपसे autobiography से related भी question कोई पूछा गया है आज की shift में थर्ड shift में ही आपके तीन question इस्ट्वेंट्स के द्वारा बताये जा रहे हैं books and authors से पूछे गये हैं तो इसकी जो separate most important वीडियो है वो दूसरे चैनल पे है HVS Studies 2.0 पे link description में है अगर आपने वो वीडियो मिस कर दी तो आप यकीन मानिये आपके आगे आने वाली shifts में आपके जो दो तीन question आप बिल्कुल आसानी से प्राप्त कर सकते हैं वो आपका रह जाएगा तो on the origin of species book written by Charles Darwin was published in which year तो on the origin of species जो book है ये Charles Darwin के द्वारा लिखी गई है अब ये जो इन् तो ये आपको ध्यान रखना है इसी तरीके की questions आगे आने वाली shifts के लिए भी important रहेंगे अगला question देखते हैं विजयनगर empire was established by तो विजयनगर empire जो है इसकी जो स्थापना की गई है ये किसके द्वारा की गई आपसे ये question पूछा गया अगर आपसे year पूछा गया था कि स्थापना कब करी गई तो आपका answer था 1336 1336 में establishment हुईती विजयनगर empire की किसके द्वारा की गई तो हरी हर और book क इन दोनों के द्वारा इन दोनों ने मिलके establishment की ते आपकी विजयनगर empire की तो अभी हमारी जो second shift की वीडियो थी उसमें ही हमने इस question को cover किया था कि A Little Book of India जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है इसके author कौन है तो हमारा answer हो जाएगा Ruskin Bond तो Ruskin Bond जो है ये author रहेंगे आपके book के जिसका title रहेगा A Little Book of India celebrating 75 years of independence तो इसका answer था आपका Ruskin Bond इतने ही questions रहेंगे जो कि हमको मिल पाए हैं अगर इनके अलावा बाकी questions आपको ध्यान हो तो आप comment box में जरूर type करते हैं जो हमारी e-books है अगर आप उनको buy करना चाहें तो लिंक भी description में आप उनको भी जाके description में buy कर सकते हैं और जो हमारा दूसरा channel है जिस पर topic की videos मिलती है उसका link भी description में provided है तो आप description को जरूर एक बार check करें धन्यवाद